दोस्तों, आज संडे और रूटीन के मताविक मैं तोड़ा देर से उठा तो सोशल मीडिया पे कहरा माचा हुआ पाकिस्तानी सोशल मीडिया के उपर पता लगा कि पाकिस्तानी स्वीमर ने दुनिया भर के स्वीमर को आगे लगा के रखे यह हम मजाग से महावरा बोलते हैं कि अगे लाके रखे हमील के 25 स्वीमर ने हिसा लिया और पाकिस्तानी स्वीमर 25 नमबर पर आया उनका नाम है एहमद दुरानी और एक हमारी फीमेल स्वीमर है जहां आ रहा वो 30 में से 26 नमबर पर आई है इन दोनों के मकाबला में दोनों को कसूरवा ठहराना शायद 5 और 10 परसंट बनता है बाकी 90 परसंट उनका कसूर सिर्फ यह है कि वो पाकिस्तान के अथलेट है क्योंके पाकिस्तान में क्रिकिट के लावा बाकी खेलों के साथ क्या सलूग किया जाता है वो पाकिस्तान में रहने वाले अच्छे से जानते हैं जो खेलते हैं उनको तो बहुत भी अंताजा है और क्रिक्रिकर का भी जो हाल है वो हमसे हमारे सामने हैं उसके उपर भी जो हमने चांच चड़ाए हैं वो भी हम सब को पता हैं पाकिस्तान Olympic Association जो के एक बोड़ी है जो Olympic के सब you know के मैटर्स को देखती है खेलों को देखती है उसके जेरे उसके नीचे 34 फडरेशन से हैं यारी पाकिस्तान में 34 स्पोर्स खेली जाती हैं उन 34 स्पोर्स के अंदर 15 फडरेशन ऐसी हैं जिनके सरबराब फोज से हैं और ये अ जनरल रिटार्ड आरिफ असन साब थे और इस पूरे टर्नियूर में 20 साल में पाकिस्तान ने एक भी मैडल नहीं जी जीता एक भी मैडल ने चीता मुशरुप सामने अपने उनके दोस्ते और उन्होंने एक रोटायर जनरल को पाकिसान लॉंबिक सूसिशन जो है हवाले कर दी पाकिसान कोई भी फॉरन मुनिस्टो ठाके देख लें उन से ज्यादा जनरल आरिफ हसन के पासपर्ट के उपर वीजे मेलने कोई 15 साल कोई 20 साल जिनके सरबरा 34 में से 15 के सरबरा फोट से हैं और अगेन माधरत के साथ मेरा मकसर यह नहीं है कि फोट से हैं तो मैं इस पर बात करूं मेरा मकसर से मैं एक दो चीज़ों और भी आगे बताऊंगा पाकिस्तान में सबसे अगर शांदार जो दोर रहा वो एर मर्शल नूर साब के दोर में रहा जब पाकिस्तान ने हौकी के अंदर वर्ल कप इंटर्डियूस करवाया बट वो काम करने वाले थे इसलिए उनका इसलिए उनका सब उनकी तारिख भी करते हैं आज भी जो पराने स्पोर्स को जो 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 नहीं पड़ा है मैं तो करने वाला वो कहीं से भी हो उसमें कोई हर्ज नहीं है मगर कोई बंदा 20 बरसों में कुछ नहीं कर पाया कोई बंदा 15-15 सालों से कुछ नहीं कर पाया उनका क्राइटेरिया क्या है कि मिशरफ साब के दोस्ते बस और आप खेल किसके साथ रहे हैं पाकिस्तान ओलंपिक स्प माज़त के साथ यह पाकिस्तान का हाल है और आप लोग चीखों पकार कर रहे हैं जैसे वहां से काउंट डान आना है तो उनका है, उनका तो 100% के पास है, शूटर उनके बहुत अच्छे हैं, पहले भी इन्रोजिल कपेस्टे में शूटर ने उन 2008 में शायद बीजिंग उलम्पिक में उन्होंने गोल्ड मेडल लिया था, जाद है सिर्फ उलम्पिक के अंदर ये शोर मचता है, सिर्फ उलम्पि पहले बहुत से लोग कहते हैं, इसलिए कंपेर करते हैं, पाकिस्तान को अपनी नकामी के उपर शायद हमें इतना इसास ना होता हूँ, लेकिन जब इंडिया की कामजाबी मिलती हैं, तो फिर हमें बड़ा दुख होता है, हम कहां पे खड़े हैं, मुझे जाद है पाकिस्त जो राइविलरी जलन कहने या जो मर्जी समझ लें, यह हम जो मर्जी कर रहे हैं, हमारा कंपेरिशन उदर के साथ कर लेते हैं, हमारे जो आम लोग हैं, जो क्या बनता ही नहीं है, वो बहुत बहुत दूरी की पहुंच चुकी है, आज भी पाकिस्तान अगर उलम्पिक के अ अजी सो अजी से ऑट मेडल, हाकी में से हैं, अन्दाजा करने आज़े हैं, उन्नीस सो चपण से लेकर,नेटीन!ेटी 4 तक पाकिस्तान ने ह्र एम बेक सौई 80 से में पकिसानी शिरकत ने की थी, बाकिहर में हैरर उलम्पिक में जीते, individual capacity के अंडर, आप किसे कुछ लागा, नाम किसे को बताओ, मैं मान लेता हूँ कि पाकिस्तान में जैसे फुटबाल को आप जितनी मर्जी मेहनत करने हैं, जोरप जैसा टैलेंट दे तो नहीं हो सकता, जैसे जोरप में क्रिकली का टैलेंट नहीं है, मैं मान लेता हूँ तो उनके भी इतनी बड़ी बाती में 10-15 discipline के sports ही, जिसमें से वो मैडल की उमीद रखते हैं, जिसमें खासकर उनके athletics में आते हैं, उनके boxing में, उनकी wrestling बहुत आगए है, उनकी badminton में आगए हैं, वहाँ पे हैं, बट हम भी badminton भी हमारे हाँ बहुत खेलती कि हैं, उसमें हम मैडलीन ला सकते हैं, अगर आज हम तयारी करें तो अगले 15 बरस के बाद हम कम उसकम qualification में तो आते हैं, हम athletics में sprinter हमारे थोड़े बहुत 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 हैं, बट अब हमारी sprinter जो इस Olympics में हिस्सा ले रही है, आसा साथ में से एक बाई याद रखे हैं, चार इसन जो qualify की हैं, वाल कार्ड एंटरी जिनों कहनते हो तुसी के federation, जिनों international federation है उस खेल से related, वो कहते हैं कि यारी कौलिफाइ नहीं के हैं, मगर इनको oblige करने के लिए आप प्लीज इनको, you know कि एक token of love समझ लें के participate करने दें, तो वहां तक ठीक है, फाइका रियाज है, हमारी sprinter जो हिस्सा पर्मेशन लेनी पड़ती है, क्योंकि वो जीम जो फसिलिटेशन बनी हुई है, वो हमारे बिरोक्रेट्स के बच्चों के लिए बनी हुई है, माज़रत के साथ और पैसा मेरा और आम लोगों का लगा हुए, आप पैसे दें, मेंबर्शिप लें, जितनी महंगी मेंबर्श हैं, आप तो कॉलिफए नहीं करेंगे, साथ लोग हैं यार, 25-30 करोण अबाधी के मुल्क में से सिर्फ साथ लोग हैं, और यह शोर अभी 4-5 दिन मचेगा, 4-5 दिन मचेगा, ओलम्पिक खतम, अगले ओलम्पिक में फिर शोर मचेगा, तो माज़रत के साथ, मैं अभी बात स्टेटमेंट नहीं दे रहा, मगर हमारे प्राइम निस्टर इमरान खान रहे, एक स्पोर्समें हमारे प्राइम निस्टर बने और उस दोर में पाकिस्तान खेले, ज्यादा नीचे गई, खासकर क्रिक्ट ज्यादा नीचे गी, आज किसी मर्जी क्रिक्टर से आप उठा के पूछ लें, वो कहेंगा किम्रान खान साब की जो पॉलिसी थी, उसके दिसे हमारी क्रिक्ट जो है वो पीछे चलेगी, और तकरीबन 5-6 साल पीछे गए, यह आप जिन से मर्जी पूछ लें, मैं अपनी दर से स्टेटमेंट नहीं दे रहा है, और आप यकीन वाने, मैं उसके हैं कि यह चाई बेचने वाला जो है वो इंडिया का प्रामिनिस्टर बने, आप उसकी सोच देखें, खेलो इंडिया के नाम से स्लोगन दिया उन्होंने, 900 क्रोड बजट रखा उन्होंने, खेलो इंडिया, पाकिसान का कितने 30 अरब रुपे, पाकिसान का टोटल बज़र क 0.03% बनता है, जो खेलों के उपर आते हैं, ठीक है, तो बात पॉइंट यह नहीं होती कि आप क्या है, आपकी सोच क्या है, और आपका वीजन क्या है, वो होता है, हमारे हां कोई भी हुकमरान है, यह शरी फैमिली को पर तो अभी हमारी प्रामिनिस्टर है, उन पे तो उमी उसमें भी स्पोर्स के उपर कुछ खास नहीं हुआ, विडियो रिस्पेक्ट, मैं चुक्छे स्पोर्स रिपोर्टर हो, मैं सिर्फ इस परस्पेक्टिव में बात करूं, बकि मैं प्रोटिकल नहीं करना चारा है, खुदा दा वास्ता मिन गौला नहीं कर दियो, यह हैं दो कितने पाकिसान की कोंपनी हैं, कितने इंडस्ट्रेल हैं, कितने यु नौज स्टेट जो हैं, जो कर रही हैं, प्राप्टी डिलर समझ लें बड़े लेवल के, मलक रियास आपको दो सपोर्स यह रेस्लिंग दे दे रेस्लिंग करेंगे, नहीं करेंगे फंड, वह 100% करेंग तब बैना मगर किसी का ही नहीं, इंट्रस्ट भी नहीं है, पॉइंट यह है, किसी का इंट्रस्ट नहीं है, बैंक्स हैं कितने, I know कि मार्केटिंग स्टरजी यही होती है, लोग करिकर के उपर इसलिए इन्वैस करते हैं, नको लगता है कि कुछ पेवैक भी होगा, मगर ये दूसरी खेलों के उपर भी as a national duty के तोर पर आप किसी को कह सकते हैं request कर सकते हैं कि खुदारा इसके उपर कुछ करें इंडिया ने भी पिछले 15-20 साल से महनत की उसके बाद आ जाकर कुछ थोड़ा सा चेहरा बने हैं वह ये बहुत हैं उसके 10% भी नहीं है। ये वह वर्त सच हैं उनके पास पैसे हैं उनके इतनी बड़ी अबादी का मुल्क है ये भी KICA collections के पास हरी आमहि 유 वहितने जोन निरित चोपड़ा की उपर इस उलम्पी की तैयरी में लगाये हैं बागी जो बेंटमींटन की हैं रैस्लिंग की इखिक बात करऊं ने पैसे लगेंगे ताकि यह जो है वह में कुछ न कुछ दिला सके अब यह मैं पढ़ रहा था एक जगह पर 900 क्रोड बजट भी उनका सिर्व इसलिए है कि अलम्पिक तो भी पढ़ी गया ना अगस में ही आ गया तो इसके लिए त्यारी करने के लिए पैसेज ने चाहिए वो पिछले बजट के अंदर ही उनकी त्यारी हो चुकी थी आगे कामनवल्ड गेम्स और रिशियन गेम्स ने जड़ा तर तो यह है दोस्तों यह है सब के सब सीन के उन्हें मतब आपको भी स्थोड़ा सीरीज होके सोचना है आप अपने बिजनसमेंस को कहें आप जिनके पास थोड़ा पैसा उनको कहें कि आप हमारी स्पोर्स को लेके चले अगर यही बात में आपसे अगरे लॉंपिक में भी कर रहा हूंगा अगर जिन्दगी रही तो कि फिर हम कोई मेडल नहीं कोई क्वालिफकेशन नहीं कोई चक्कर नहीं फिर रोना पिटना फिर चार साल गुजर जाएंगे फिर क्योंके पिछले तीन लॉंपिक तो मैंने हमारे खिलाडी भी मेहनत नहीं करते हैं यह भी एक बात साच आप क्रिकिट का देख लेना क्रिकिट में तो सब कुछ है हम कहां पर खड़ें आप बड़ी टीमों को छे में पाकिसान को नहीं देखता जैसे आप देख लिए इंगलंड है आस्ट्रेलिया है इंडिया है अफगानिस्तान भी है वह भी बराबर की ट्रकर आप तीम मैच कराके देख लेगा आपको सो में कितने दस होते हैं दोस्तों यह मेरी राए अपनी राए कमेंड की सुट में जूट थाएगा में तो सब्सक्रा के लिए तने ही चाहसे दिचिए अला आफिस